एक क्वेश्चन ऊपर लिख रखा है algebraic equation, तो कई बच्चे डर जाते हैं यार ये वाला मेथड नहीं किया कुछ नया होगा। नहीं, जो अभी आपने सीखा है सिंपल है, इसको आपको परेशान नहीं होना इसको देख के, ठीक है, जस्ट एक कैलकुलेशन है ये। एक बार क्वेश्चन मैं रीड कर देता हूँ। सर कहता है फॉलोइंग इंफॉर्मेशन गिवन है, इक्विटी शेयर गिवन है आपको कितने का सर, पांच लाख का, प्रेफरेंस शेयर गिवन है, लेकिन मुद्दे की बात है सर यहाँ प्रेफरेंस शेयर अस्सी गिवन है और दो यानी कॉल्स इन एरियर भी है, सिक्योरिटी प्रीमियम पहले से है, लॉस यानी प्रॉफिट एंड लॉस में पहले से है, क्रेडिटर का कोई रोल होता नहीं, एसेट्स का कोई रोल होता नहीं, ये सारी चीजें बाद की बात है। कहता है preference share due to immediate redemption, हमें अब बैलेंस शीट भी बनाना है बाद में ना, तो preference share due to redemption security premium ten percent, तो मैं पहले कैलकुलेशन अच्छे से कर देता हूं। कैलकुलेशन सर हमें प्रेफरेंस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को रिडीम करना है जो कि है दो लाख, और सर ये दो लाख है हमारा फुल्ली पेड अप नहीं है, तो हमें पहले इसको बनाना पड़ेगा फुल्ली पेड अप, क्योंकि लॉ क्या कहता है, याद है आपको, लॉ क्या कहता है कि partly paid up preference share को नहीं रिडीम किया, पहले आपको फुल्ली पेड अप बनाना पड़ेगा। तो हम फुल्ली पेड अप बनाएंगे। फुल्ली पेड अप बनाने के दो तरीके हैं, तो वे ऑफ बोनस या पैसे मंगवा लो। तो हम वे ऑफ बोनस कहीं क्वेश्चन में नहीं बोल रहा, तो हम पैसे मंगवा लेते हैं, हम आगे पढ़ लेंगे उसको, ठीक है ना। तो नहीं बोला हुआ मैंने पढ़ लिया है, तो हम पहले पैसे मंगवा लेते हैं। तो पैसे अगर हम मंगवाएंगे तो भैया अगर आपके दो लाख है और ये कह रहा है कि एटी परसेंट है, तो जीरो पॉइंट एट या मैं इसको एटी परसेंट है तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा? पहले ये बात हर बच्चों को समझ में आना चाहिए, नहीं तो फिर मैं दूसरे तरीके से समझाऊं ये। यानी टोटल ढाई लाख के शेयर रहे होंगे जिसमें से दो लाख आए हैं और पचास हजार अभी भी पेंडिंग है। आप ढाई लाख का बीस परसेंट निकाल लो तो पचास पर पचास हजार ही होगा। सर क्लियर नहीं दिख रहा है, एक बार रेजोल्यूशन बढ़ा के देखिए कितने बच्चों को क्लियर नहीं दिख रहा है। यहां तक हर बच्चों को क्लियर है, यहां तक जितना मैंने, यानी प्रेफरेंस शेयर मुझे रिडीम कितने करने हैं, ढाई लाख रुपए के रिडीम करने हैं, लेकिन सर बैलेंस शीट में तो दो लाख के हाँ है ना, अस्सी परसेंट ही तो है ये, हमें हंड्रेड परसेंट बनाना पड़ेगा तो हंड्रेड। इसका मतलब सर अभी आपको एक फाइनल कॉल की एंट्री करनी पड़ेगी। कितने पैसे मांगोगे सर फाइनल कॉल में? सर पचास हजार रुपए फाइनल कॉल में आपको लेने पड़ेंगे, जो जनरल एंट्री में रिफ्लेक्ट हो जाएगा। बताइए एक बार देखना, क्लियर नहीं दिख रहा क्या फोन में? यहां तक किसी बच्चे को दिक्कत है तो बताइए फटाफट से, जितने भी लाइव क्लास में बच्चे हैं।
हाँ चलो फिर, हाँ जी आगे बढ़ जाएं। और सर इसके ऊपर हमें सिक्योरिटी प्रीमियम भी देना है, पेड करना है। कितने सिक्योरिटी प्रीमियम कहता है सवाल, कहता है सर मात्र दस परसेंट, तो दस परसेंट सिक्योरिटी प्रीमियम कितना होगा सर, पच्चीस हजार रुपए। आप समझिएगा बात को, यहां तक क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। The director they only minimum number of equity share, जब ये बोलते हैं ना मिनिमम नंबर तो इक्वेशन तो आएगा मिनिमम नंबर, और साथ के साथ दो कंडीशन पूरी होनी है, कौन कौन सी, प्रीमियम पे रिडम्पशन, प्रीमियम पे फ्रेश इशू। बोलता है मिनिमम नंबर, मैंने बोला कर देंगे जी। बोला सौ रुपए का एक शेयर करना, ठीक है, लेकिन वो शेयर भी किस पे होना चाहिए, पांच परसेंट के। लेकिन यहां हर क्वेश्चन में पहले देखा था कि आप दो हजार शेयर इशू कर दो, चार हजार कर दो, अब यहां बोल रहा है हम नहीं बताएंगे शेयर कितने इशू करो, तुम खुद निकालो कैलकुलेशन करके। कहता है issue provide for the redemption of such preference share could not be otherwise to be redeem, मतलब कि इतने करो कि जा, उससे ज्यादा ना हो जाए, इसका कहने का मतलब लगभग लगभग है। Assume that the formalities requirement जितने भी थे हमारे वो सारे कंपनीज एक्ट के फॉलो कर लिए गए हैं। Requirement given in journal entry and prepare balance sheet, आपको जर्नल एंट्री भी बनाना है और एक बैलेंस शीट भी बना के दिखा देना है। समझ में आ रही है? चलिए साहब, अब अगला हम देखते हैं सर कैलकुलेशन। कैलकुलेशन किसका, हमारे पास कितना जनरल रिजर्व है, कितने नंबर मिनिमम इशू कर सकते हैं, ये तो पता चल गया। तो भाई साहब सबसे पहले तो हमें एक इक्वेशन बनाना है जो कि हमारा आएगा सर ढाई लाख। फॉर्मूला आपको याद रखना है, प्रेफरेंस शेयर प्लस क्या करते थे सिक्योरिटी प्रीमियम दैट इज पच्चीस हजार और इज इक्वल टू क्या होगा सर, इज इक्वल टू क्या होगा सर, जो हमारे पास reserve and surplus security premium है तो पांच हजार तो प्रीमियम है प्लस रिजर्व एंड सरप्लस कितना है तेईस हजार दो सौ पचास प्लस में एक्स और प्लस एक्स बाय, अगर फाइव परसेंट बोल रहा है तो मैं डायरेक्ट ट्वेंटी लिख रहा हूँ। रिजर्व, हाँ वो रिजर्व का ही पार्ट होता है, हाँ प्रॉफिट एंड लॉस होता है, सरप्लस होता है, इसको रिजर्व ही बोलते हैं, ठीक है। चलिए अब इसको सॉल्व, सॉल्व करते हैं, 275 यही आएगा, और इज इक्वल टू कितने हो जाएंगे 28,250 और प्लस एक्स प्लस में एक्स बाय 20। अब कुछ बच्चे ऐसा हो सकते हैं इस पे क्वेश्चन मार्क लगा दे, सर ये कैसे आया, तो भैया एक्स का 5% निकाला है, पाँच बटे में सौ, तो ये आएगा हमारा एक्स बाय 20, ठीक है। अब सर सॉल्व करते हैं, इसमें से माइनस कर देते हैं, चलिए कितने आ जाएंगे दो पचहत्तर माइनस में two eight two five zero, two four six seven five zero is equal to twenty one x divided by twenty, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी इंटू में ट्वेंटी डिवाइडेड बाय, अरे two four six seven five zero into में twenty divided by twenty one, that is two thirty five. अब टू थर्टी फाइव तो रुपीज आया है, तो सर अगर नंबर ऑफ शेयर्स की बात करें दैट इज 235 और एक शेयर की कीमत है यानी सर 2350 शेयर इशू करेंगे और हर किसी पे हम 5 रुपए प्रीमियम भी लेंगे, ठीक है। क्रॉस वेरीफाई करना आपकी जिम्मेदारी है, या मैं करके दिखा दूं? चलो कर देते हैं, क्लियरिटी बढ़ जाएगी। सर हमारे पास टोटल कितने हैं, दो पचहत्तर की रिक्वायरमेंट है, सॉरी दो पचास। अब दो पचास में सर फ्रेश इशू कितने हो गए, दो पैंतीस, तो सर सीआरआर में कितने चले जाएंगे, 15। यहाँ तक तो क्लियर है। अब आ जाओ सिक्योरिटी प्रीमियम, हमारे पास पहले से सिक्योरिटी प्रीमियम में कितने हैं, 5। फ्रेश इशू से सिक्योरिटी प्रीमियम कितना आएगा, सिक्योरिटी प्रीमियम नए वाला, तो सर 2350 मल्टीप्लाई 5 यानी ग्यारह सात सौ पचास, यानी टोटल पैसे सिक्योरिटी प्रीमियम में हो गए हमारे पास 5000, सोलह सात सौ पचास। अब रिजर्व में देख लेते हैं कितने पैसे बचे हैं। रिजर्व में से हमने 15,000 यूज कर लिया, 15,000 किसमें से, तेईस दो सौ पचास में से मैंने कितने यूज कर लिए सर, 15,000, तो दैट इज एट टू। ये एग्जाम में बिल्कुल भी नहीं करना, ये वाला सेक्शन मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। तो देखो अगर इसको प्लस करोगे तो कितने बनते हैं, 25,000। और हमें सिक्योरिटी प्रीमियम रीपेमेंट के लिए मतलब एडजस्टमेंट के लिए भी कितना फंड रिक्वायरमेंट था, 25,000 ही चाहिए था, क्योंकि ये देखो ना 25 ही चाहिए ना, और वहां पे बैलेंस भी हमारा सब कुछ ले दे के कितना बच रहा है, 25,000 ही बच रहा है, ठीक है। आ जाए जर्नल एंट्री पे। अगर आपको वर्किंग नोट अच्छे से क्लियर हो गया है तो आ जाइए जर्नल एंट्री पे, उसको यहाँ रख लेते हैं।
ये सारा का सारा इरेज करने जा रहे हैं। क्यों इरेज कर रहे हैं? क्योंकि हमें पूरा जनरल एंट्री करना है। ये तो हम समझ गए हैं, सीख गए हैं कि कहाँ कहाँ क्या होगा। जहाँ ज़रूरत पड़ेगी मैं पीछे वर्किंग नोट करता जाऊँगा और कुछ चीज़ें यहीं पे देख लेंगे तो बेटर रहेगा हमारे लिए। चलिए सर, पहली एंट्री सबसे पहले फुल्ली पेड अप बना ले हम। फुल्ली पेड अप बनाएंगे तो share final call to twelve percent capital, कितने सर? पचास हजार। हम पचास हजार मांग रहे हैं, हमें सारे पैसे मिल जाएंगे ये। अब एंट्री करेंगे बैंक में पेमेंट, बैंक टू क्या शेयर, आप प्रेफरेंस शेयर फाइनल कॉल भी लिख दोगे पचास हजार। इसके बाद सर फ्रेश इशू करेंगे दूसरे नंबर पे, तीसरे। अब फ्रेश इशू कर लो या सीआरआर बना लो, इट्स अप टू यू। तो अगर आप बोलते हो सर फ्रेश इशू कर दो तो फ्रेश इशू, सीआरआर बोलोगे तो हम करेंगे sir profit and loss appropriation. मेरे पास यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन है तो अप्रोप्रिएशन न्यू बुक में सरप्लस गिवन होगा आपको टू सीआरआर। कितने के सीआरआर बनने थे मैंने यहाँ साइड में लिखा हुआ था कि भैया सीआरआर की जरूरत पड़ेगी आपको पंद्रह हजार रुपए का, ठीक है ना। समझ में आया कैसे पड़ेगा, या फिर मैं यहीं पे वर्किंग नोट बता देता हूँ। अरे हमारे पास टोटल दो पचास की रिक्वायरमेंट है, जिसके बदले हमें फ्रेश इशू या सीआरआर करना है, जिसमें से हमने तो दो पैंतीस का फ्रेश इशू कर ही दिया है, जो कि हमने कैलकुलेशन में देखा है। ये क्या है सर? फ्रेश इशू। और जब फ्रेश इशू दो पैंतीस का कर दिया है तो बच गए सर पंद्रह हजार। पंद्रह हजार रुपए का हम क्या क्रिएट कर लेंगे सर? सीआरआर, और उसे कहाँ कर लेंगे? पी एंड एल अप्रोप्रिएशन से। तो ये आ गया जी पंद्रह हजार। अब फ्रेश इशू इसके बाद कर लेते हैं सर। फ्रेश इशू करेंगे तो हम डायरेक्ट एंट्री करने जा रहे हैं bank account debit to equity share capital और टू सिक्योरिटी। तो यहाँ पे हमारे दो लाख पैंतीस हजार, ग्यारह हजार, तो टोटल हो गए one four six seven five zero, two four six, ये टू होगा बस ना। चलो जी ठीक है, दिक्कत कोई? अब आ जाए हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लेते हैं। आ जाओ भाई, twelve percent preference share capital आ जाओ ढाई लाख, और हम आपको देंगे सिक्योरिटी प्रीमियम पच्चीस हजार। टोटल पैसा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दिए जाएंगे दो लाख अब हम preference share holder to bank करके पेमेंट, अब क्वेश्चन में फंड के बारे में कोई बात नहीं कर रहा, फाइनेंस के बारे में कोई बात नहीं कर रहा, तो आप ये मत सोचिएगा इसके पैसे कहाँ से दिए जाएंगे। मान लीजिए पूरे पैसे हैं हमारे पास। अब सर सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करेंगे, सिक्योरिटी प्रीमियम ये बैलेंस शीट वाला है, फिर सिक्योरिटी प्रीमियम फ्रेश इशू वाला, ये मैं इकट्ठा ही लिख दूँ ना, चलो अलग अलग लिख देते हैं, और प्रॉफिट एंड लॉस और टू सिक्योरिटी प्रीमियम, याद है ना, ये वाला पाँच हज़ार और ये वाला हमारे कितना है सर ग्यारह सात सौ पचास, और ये कितना बचा था हमारा eight eight two five zero, eight two five zero और ये पच्चीस हज़ार। इस एंट्री को थोड़ा सा क्लियर कर दें, मिक्स हो रहा है ये। ये लीजिए जर्नल एंट्री डन, किसी को दिक्कत? अब इन्होंने कहा जी आपको बैलेंस शीट भी बनाना है, चलिए साहब बैलेंस शीट भी बना लेते हैं। आपको सारे के सारे नंबर बिल्कुल दिमाग में फिट होना चाहिए कि सर क्या क्या था, सारे नंबर दिमाग में आपके बिल्कुल फिट होना चाहिए। इसके लिए पहले हम एक बैलेंस शीट कॉपी कर लेते हैं ताकि मेरे लिए काम आसान हो जाए। ये करो, ये नहीं करना चाहिए कॉपी, क्लीन बैलेंस शीट ये करेंगे। आ जाइए यहाँ पे, यही क्वेश्चन था, यस। क्वेश्चन जस्ट एक नंबर को देखने के लिए बहुत छोटा कर देते हैं क्योंकि ऑलमोस्ट हमें सारी चीज़ें देख ली थी।
ये नोट बनाने के यूज़ कर लेंगे हम, और यहाँ हालांकि ज़्यादा नोट बनने वाले हैं नहीं। क्यों सर ज़्यादा नोट क्यों नहीं बनेंगे? क्योंकि कुछ ज़्यादा डेटा है ही नहीं क्वेश्चन में। एग्जामिनर का सारा फोकस था कि आप बस मुझे ये बता दो कि मिनिमम नंबर कैसे निकालेंगे, बस। चलिए सर हम पहले निकाल लेते हैं नोट नंबर वन। क्या सर? शेयर कैपिटल। सबसे पहले इक्विटी शेयर कैपिटल नहीं दिख रहा तो मैं इसे बड़ा कर देता हूँ। सर पाँच लाख था, इसमें कोई छेड़खानी नहीं हुई है, प्लस फ्रेश इशू भी आया, कितने? टू, तो ये हो गया आठ पैंतीस, अच्छा सात पैंतीस, seven thirty five. Sir preference share capital था हमारे पास दो लाख का, इसमें हुआ प्लस फाइनल कॉल फिफ्टी के और माइनस हो गया रिडीम टू पॉइंट फाइव एल, तो ये तो ज़ीरो बच गया, ये आ गया सेवन थर्टी फाइव। तो नोट नंबर वन सेवन थर्टी फाइव। Long term कोई बोरोइंग है नहीं। Reserve and surplus, reserve and surplus sir पहले से हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम था पाँच हज़ार और प्लस हुआ हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम ग्यारह सात सौ पचास, और सर ये सारा का सारा यूज़ हो गया हमारा, यूज़ हो गया सोलह सात सौ पचास, तो सिक्योरिटी प्रीमियम में ज़ीरो। प्रॉफिट एंड लॉस में हमारे पास पहले थे तेईस, माइनस हो गया सीआरआर के लिए निकल गया सर कितने पंद्रह हज़ार, और माइनस सिक्योरिटी प्रीमियम में निकल गया आठ हज़ार, आठ हज़ार दो सौ पचास, तो ये भी हो गया ज़ीरो। अब हमारे पास अलग से सीआरआर में बस पैसा पड़ा हुआ है दैट इज़ पंद्रह हज़ार, क्योंकि पहले हमने क्वेश्चन में देखा था बोनस इशू करते थे तब ये यूज़ होता था, बोनस इशू तो हुआ नहीं, तो अभी स्टिल पंद्रह हज़ार रुपये हमारे पास सीआरआर में है, जो कि हमारा नोट नंबर टू पंद्रह हज़ार आ जाएगा। सर बाकी कुछ है नहीं यहाँ पे, नीचे सन्ड्री क्रेडिटर है दो छियासी नौ सौ बावन, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दो छियासी नौ सौ बावन, ये ट्रेड पेबल में डाल दिए। एसेट साइड आ जाते हैं, फिक्स एसेट्स लेस डेप्रीशिएशन करके है seven double zero five one four, तो seven double zero five one four. Bank के अंदर one double six double eight, cash and cash equivalent, इसका देख लेते हैं क्या चल रहा है भाई साहब हिसाब किताब।
Cash and cash equivalent, ये भी नोट रहेगा एक। सबसे पहले हमारे पास बैंक में ऑलरेडी बैलेंस है कितने का, सोलह हज़ार छः सौ प्लस शेयर से पैसे आए हमारे पास कितने, two forty seven, forty six था, फोर्टी सेवन था, टू फिफ्टी का आ गया, सेवन फिफ्टी, सेवन फिफ्टी का पैसा शेयर्स को इशू करके आया। तो टोटल पैसा देखा जाए तो one double six double eight plus में two four six seven five zero आ गए, यानी two six three four three eight का पैसा हमारे पास था, जिसमें से माइनस कर देते हैं सर, पेड कर दिया हमने कितना, दो लाख पिछहत्तर हज़ार। अब और कोई पैसा तो है नहीं, और कहीं से पैसा तो आया नहीं, तो इसका मतलब सर बैंक ओवरड्राफ्ट हो जाना है यहाँ पे टू सेवेंटी फाइव, ग्यारह हज़ार पाँच सौ बासठ रुपये का बैंक ओवरड्राफ्ट में चला जाएगा, जो कि हम चले जाएंगे किसमें सर, शॉर्ट टर्म है नहीं यहाँ पे लिखा हुआ, शॉर्ट टर्म बोरोइंग क्या, हाँ वो तो भूल ही गए, फाइनल कॉल भी आया था तो फिर तो जरूरत ही नहीं है बैंक ओवरड्राफ्ट की। प्लस शेयर फाइनल कॉल का पैसा कितने सर, पचास हज़ार। तो हमारे पास टोटल फंडिंग हो गई two six three four three eight plus में फिफ्टी थाउजेंड, पैसा हो गया इकतीस चौंतीस अड़तीस। इसको आपको प्रॉपर लिखना है सारी चीज़ें, ये ऐसे आया ऐसे आया, मैं तो कैलकुलेशन समझा रहा हूँ। माइनस कर दो सर, रिडीम करा आपने कितने, टू सेवेंटी फाइव, अगर माइनस कर दें टू सेवेंटी फाइव का तो हमारे पास अड़तीस चार सौ अड़तीस, यानी हमारे पास बैंक में बैलेंस बच गया अड़तीस चार सौ अड़तीस। नोट नंबर तीन। सर इसके बाद बैंक के बाद इन्वेंट्री है, जो कि इन्वेंट्री हम डाल देंगे इन्वेंट्री के अंदर, that is हमारा one fifty and one forty eight, बस ख़त्म। टोटल कर लेते हैं सात लाख पैंतीस हज़ार पंद्रह, one zero three six nine. एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लेते हैं क्या सर मैच हो रहा है नहीं हो रहा। One zero three six nine five two, ये बन गया हमारा बैलेंस शीट भी। बताइए, एक और ऑप्शन ऐड करवा देना वीडियो में, स्पीड फास्ट एंड स्लो। भाई लाइव क्लास में कैसे फास्ट करोगे आप? अब जो पढ़ाऊंगा वही वीडियो में तो है स्पीड का, हाँ वीडियो में तो है, लाइव क्लास में नहीं होगा। <laughs> चलिए ये था हमारा इक्वेशन। इक्वेशन मेथड सबको समझ में आ गया। तो इक्वेशन मेथड में ज्यादा कुछ नहीं था, बस एक फंडा था, नंबर ऑफ मिनिमम शेयर निकालना, बाकी सब वैसे ही था।